करिब नो माँ बाद न्यू मैडिकल कोले इस्पताल में फिर से OPD के वेवस ताश्यूर होई है पहले दिन OPD में कम संख्या में मरी इस्पताल पहुंचे विए इस्पताल में चल रही ठेकाश रमेकों की हर्ताल की कारण रोग्यों को दो गंटे परिशानी का साम ना करना पड़ा अस्पताल में आने वाले रोग्यों की समय पर रिजिस्ट्रेशन पर्चिया नहीं बन पाई साथ ही जौंच के लिए पर्ची कटवाने के लिए इंतजार करना पड़ा औपिड़ी में सीनियर चिकस्कों के साथ साथ रिजडर्ण चिकस्कों ने भी कमाइण सभाली है ऐसे में लंबे समय के बाद रोग्यों को अस्पताल में उपचार मुहईया नहीं हो पाया कोरुना काल में रोग्यों को चार के लिए भी एम्बीय स्पिताल जाना पड़ रहा था अब न्यू मेडिकल को अस्पिताल में सामाने ओपेडी की सेवा शुरू होने से रोग्यों के चेरे खिल उठे नए अस्पिताल में एक लंबे अर्से के बाद चिकिस्ता सेवाई शुरू ही है ये जो नए कोटा में रहने वाले लोगों के लिए बहुत बड़ी राहत होगी क्योंकि उनको यहां से करीब 12-15 किलमेटर में एम्बीय स्पिताल जाना पड़ता था तो उन्हें काफी राहत मेस्स होगी और सेवाई सुचार रूप से चाल होने से एक ये बात भी अपने को देखने को मिलती है कि भी कोरोना काफी कम हो गया है फिर भी उससे सावधानी रखने की जरूरत है तो दूसरा यहां पर सेवाई शुरू होने से ये फाइदा होगा कि जो एम्बीय स्पिताल में बहुत ज़्यादा भीड़ती क्योंकि इस्पेस कम है लोग ज़्यादा हो जाते थे दोनों तरफ के मरीज़ मां जाते थे तो वो भीड़ कम होने से भी कोरोना का जो फेलाव है जो भीड़ बरी अलाके में होता है तो उसमें भी रहत मिलेगी